तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जो हमारे आज के डॉलर बने हैं, यहाँ पे ये देख लें, डेट चेक कर लें और उसके बाद मैं यहाँ पे डेट को अपडेट करता हूँ। यहाँ पे ये चेक करें छः हज़ार पाँच सौ चौरानवे डॉलर और यहाँ पे ये देखें तेईस डेट को से लेके एक वीक तक मैं आपको दिखाता हूँ या एक दिन की दिखाता हूँ ट्वेंटी नाइन डेट के। तो यहाँ पे देख लें सोलह सौ डॉलर और यहाँ पे मैं दोबारा आपको डेट चेक करवाता हूँ। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जो हमारे डॉलर बने हुए हैं, आर पी एम और सी पी एम हमारा आ रहा है। तो कुछ इस तरीके से अगर आप भी Facebook से पैसे कमाना चाहते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आपने Facebook को यूज करते हुए इंस्ट्रीम एड से मोनेटाइज करवा के अपना पेज कैसे पैसे बनाने हैं। ये सारा काम हमने कॉपी पेस्ट किया है, कॉपीराइट कंटेंट को यूज करते हुए किया है और उसके बाद हमारा पेज रेड भी हो चुका है। लेकिन जो हमारी अर्निंग बन गई है वो हमारे अकाउंट में आ जाएगी जो हमने इसके साथ अटैच किया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट गाइड करने वाला हूं कि कॉपीराइट को यूज करते हुए आपने Facebook से पैसे कैसे कमाने हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नया तो आपने इसको सब्सक्राइब कर लेना है। और हाँ, जो दोस्त कह रहे थे कि यार आपने कभी अर्निंग शो नहीं करवाई, आपने देख लिया हमारी अर्निंग, मजीद इसी तरह की अर्निंग मैं शो करवाता रहूँगा। लेकिन मेरी एक शर्त है कि आप भी साथ मेहनत करें, आप भी साथ पैसे कमाएं, बजाय किसी की टांग खींचने के आप उसके साथ बढ़ें, आप उसका साथ दें और उसका हाथ पकड़ के उसको चलने के काबिल बनाएं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बात से अंडरस्टैंड करेंगे और इसके ऊपर आप अमल करेंगे। स्टेप मैं आपको बता देता हूं, फॉलो आपने करने हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो हम आ गए लैपटॉप की स्क्रीन पे। आपने सिर्फ और सिर्फ इन पॉइंट्स को फॉलो करना है और फॉलो करने के बाद ये मेरी गारंटी है कि आप इस पे कामयाब होंगे, क्योंकि मैंने भी इनको मतलब फॉलो किया है और उसके बाद रिजल्ट आपके सामने है। स्टार्ट में मैं भी आपके जैसा ही था कि नहीं पता, कुछ भी नहीं होगा। तो सबसे पहला पॉइंट है Facebook का, आपके पास पेज होना चाहिए। दूसरा है कि आपके पास कॉन्टेंट होना चाहिए। तीसरा है ग्रुप्स होना चाहिए। चौथा है वॉच टाइम कंप्लीट करना आना चाहिए। उसके बाद आपके पास Facebook की आईडी हो, Facebook की पेमेंट हो और उसके बाद आपको पता हो कि Facebook का एल्गोरिथम कैसे काम करता है, कितने महीने में आप कर सकेंगे, तीन मंथ में आप कर लेंगे और इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए आपको। स्टार्ट में फ्री में आप कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको दस हज़ार रुपये बोलूँगा कि आपने स्टार्ट में दस हज़ार रुपये लेना है। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि फेसबुक पेज, तो यहाँ पे ये देखिए आप अपनी आईडी के अंदर ही पेजेस बना सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। एक मिनट में एक फेसबुक पेज बन जाता है, ठीक है। तो अगर आप फेसबुक पेजेस डेली का बना के छोड़ते जाएंगे, कम से कम वो तीस दिन पुराना होता जाएगा, इसलिए मैंने तीन मंथ का टाइम दिया है। तो डेली आपके एक पेज भी बनाए तो आपके पास कितने पेजेस होंगे एक मंथ के बाद, तीस पेजेस होंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये देख लें, मेरा एक पेज है, उसके ऊपर आपने अब वॉच टाइम कैसे कंप्लीट करना है, आप यहाँ उसके ऊपर रील्स लगा लें, अपना मतलब कोई कंटेंट ओरिजिनल बनाते हैं, कोई गेमिंग करते हैं, कुछ भी करते हैं, सिर्फ आपने उसके ऊपर अपलोडिंग करनी है। कॉपीराइट भी चला सकते हैं, ये देखें ये सारी कॉपीराइट रील्स हैं, मैं अपने ओरिजिनल पेज पे चला रहा हूँ, साथ में अपना ओरिजिनल कंटेंट भी चला रहा हूँ। तो इस तरीके से आपने उसका कंटेंट मतलब चलाना है, ठीक है, थर्टी डे ओल्ड पेज पे। अब मोस्टली दोस्त यही कहेंगे कि tariq भाई कोई और मतलब मेथड बताएं जो कि सॉलिड हो। तो यहाँ पे ये देखिए कंटेंट, अब कंटेंट कौन सा चलाना है मैं आपको बता देता हूँ। दो तीन किस्म के कंटेंट होते हैं जो कि मतलब हम चलाते हैं मोनोटाइज होने से पहले। तो यहाँ पे सबसे जो ट्रेंड पे है ना, जिस पे सबसे जल्दी हमें कामयाबी मिलती है वो है ड्रामा सीरियल्स। यहाँ पे ये देखें इंडिया के ड्रामास चल रहे हैं, यहाँ पे उसने कुछ भी ब्लॉक नहीं किया हुआ आपके सामने है। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देखिए पाकिस्तानी ड्रामा भी हम टीवी के चल रहे हैं, ठीक है। फिर पाकिस्तानी ड्रामा ए आर वाई का आ गया है, उसके बाद नीचे फिर इंडियन ड्रामाज आ गए हैं। तो आपने जो कंटेंट चलाना है ना, ये अनुपमा ड्रामा आ गया, ठीक है। आपने जो कंटेंट चलाना है ना वो कुछ इस टाइप का चलाना है, ठीक है। विदाउट एडिटिंग ये चला रहे हैं, कोई भी सिटी इन्होंने ब्लॉक नहीं की हुई, कुछ भी नहीं करना, बस आपने मतलब डाउनलोड करना है और अपलोडिंग करना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपका पेज ख़राब हो जाएगा, लेकिन आपको वहाँ पे काम करने का एक्सपीरियंस बिल्ड होता जाएगा। तो कंटेंट अगर मैं कहूँ ना कि सबसे बेस्ट वाला कौन है, तो वो है ओरिजिनल कंटेंट। अगर आप ओरिजिनल कंटेंट बनाते हैं, आपको पता है कि ओरिजिनल कंटेंट कैसे बनता है। फॉर एग्जांपल यूट्यूब की वीडियो या कोई ऐसा बंदा जो कि मतलब यूट्यूब पे तो काम कर रहा है लेकिन Facebook पे नहीं कर रहा, तो आप उसको उठा के लगा दें, वो भी आपका ओरिजिनल कंसीडर किया जाएगा। लेकिन मैं आपको कहूँगा कि अपना कंटेंट बनाना सीखें, उसके अंदर अपनी एडिटिंग करें, उसके अंदर वॉइस लगाएं, उसके अंदर जो भी आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट काम आपने क्या करना, उस कंटेंट को वायरल करने के लिए आपको Facebook ग्रुप्स चाहिए होंगे। अब Facebook ग्रुप्स कौन से होने चाहिए? फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये हमने ड्रामा चलाना है, ठीक है। ये देखें इंडियन ड्रामा, पाकिस्तानी ड्रामा या कोई भी ड्रामा वो चलाना है, तो हम क्या करेंगे, हम उसी टाइप के ही ग्रुप निकालेंगे, ठीक है। वो कैसे निकालने हैं, यहाँ पे सिर्फ आपने सर्च करना है टुडे एपिसोड, तो यहाँ पे आपको पाकिस्तानी और इंडियन दोनों ड्रामास मिल जाएंगे। तो आपने उन्हीं ड्रामा से रिलेटेड ही ग्रुप निकालने हैं। एग्जाम्पल के तौर पे पाकिस्तान का एक ड्रामा है जिसका नाम है एहसान फरामोश, ठीक है। इसको हम कॉपी करेंगे इसका और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। जैसे हम पेस्ट करेंगे ना तो इसी से रिलेटेड ये देखें हमारे सामने कितने ग्रुप्स आ गए हैं। आपने यहाँ से अच्छे अच्छे ग्रुप्स निकाल के नोटपैड पे सेव कर लेने हैं, ठीक है, और उनको अपनी एक क्लोन आईडी से, कोई फेक आईडी से उसको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे ये देख ले अनलिमिटेड ग्रुप आपके सामने आ चुके हैं। इसी तरह अगर आप इंडिया के कंटेंट का चलाएंगे तो फॉर एग्जांपल अनुपमा ड्रामा मैं मतलब लिख लेता हूँ, यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, तो उसके बाद ग्रुप्स वाला फिल्टर लगाता हूँ ना, तो मेरे सामने इसके भी अच्छे खासे ग्रुप्स आ जाएंगे जो कि बहुत अच्छी रीच के साथ यहाँ पे पड़े हुए हैं, जिनकी पर डे पोस्टें टेन प्लस हैं और मेंबर भी इसके ऊपर फिफ्टी के प्लस हैं। तो आपने इनको ज्वाइन कर लेना, बहुत ही आसान है। स्टार्ट में थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा आपको, स्टार्ट में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, लेकिन अगर आप ये कर लेते हैं ना तो आपको अच्छा खासा अर्निंग होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, फॉर एग्जांपल ये मैं फ्री का बता रहा हूँ और जितना भी मेथड मैंने आपको बताया ना ये फ्री है। अगर आपको एक मंथ काम करने के बाद कामयाबी नहीं मिलती तो मैं आपको कहूँगा दो तीन हज़ार रुपये के दो तीन ग्रुप लें, ड्रामा सीरियल्स के छोटे छोटे ग्रुप्स लें, और उसके ऊपर आप अपना मतलब काम स्टार्ट करें। लेकिन मैं आपको ये पेड वाला रेकमेंड नहीं कर रहा, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको फ्री वाला सिखा रहा हूँ। आपको डेमो भी दिखा दिया कि कैसे ग्रुप निकालने हैं। तो ये सारा काम आपने ध्यान से करना है। कंटेंट और ग्रुप्स यही मैटर करते हैं जो आपको Facebook पे कामयाब बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट काम क्या है, आपने इनका वॉच टाइम और फॉलोअर कंप्लीट करनी है। तो वॉच टाइम कंप्लीट करना आप लिए बहुत ही आसान है अगर आप अच्छे ग्रुप और कंटेंट फाइंड कर लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने कितना वॉच टाइम लेना होता है, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ तो ये देखें साठ हज़ार मिनट्स और फाइव के फॉलोअर सिर्फ और सिर्फ हमें रिक्वायर्ड है, जो कि हमने दो मंथ के अंदर अंदर पूरे करने हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा जूम करके भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखें पाँच हज़ार फॉलोअर है और साठ हज़ार मिनट्स हैं जो कि हमने साठ दिन के अंदर पूरे करने हैं। चाहे हम कॉपीराइट कंटेंट को चलाएं, चाहे हम मतलब अपना ओरिजिनल कंटेंट चलाएं, लेकिन वो हमें साठ दिन के अंदर कंप्लीट करते हैं। उसके बाद इस पेज पे हमने पांच एक्टिव वीडियोस लगानी है, चाहे आप रील्स लगा लें, चाहे आप अपने मोबाइल से कोई भी वीडियो लगा लें, ये मतलब कोई इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपके पेज पे होनी चाहिए। ये सारा काम आप पाकिस्तान में रहते हुए कर सकते हैं। जो बंदे कहते हैं कि हमें समझ नहीं आती कि पेज पे काम कहाँ करना है, आरडीपी के अंदर करना है या कहाँ से करना है, तो ये सारा काम आप पाकिस्तान में रहते हुए भी कर सकते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले अपनी लोकेशन बता देता हूँ कि पाकिस्तान में रहते हुए मैं अपना ओरिजिनल पेज मैनेज कर रहा हूँ। तो ये देखें मेरी लोकेशन जो कसूर के बिल्कुल करीब है, ज़िला कसूर है, डिस्ट्रिक्ट कसूर के अंदर आ रही है, जबकि मैं लाहौर में बैठा हुआ हूँ और यहाँ पे मेरी लोकेशन आ रही है। अब मैं आपको एक दूसरी लोकेशन बताता हूँ जिससे हम पेजेस को मैनेज करते हैं, ठीक है। ये सारा काम हम करेंगे पाकिस्तान में रहते हुए, ये चार पॉइंट, ठीक है। और पांचवा पॉइंट हम कहाँ पे करेंगे, हम करेंगे एलिजिबल कंट्री के अंदर। वो क्या करेंगे, हम लेंगे एक आरडीपी जो कि मेरे पास पहले ही है। मैं आपको उसको लॉगिन करके दिखा देता हूँ, उसकी लोकेशन चेक करवा देता हूँ। ये फाइव पॉइंट है, पांचवा पॉइंट है। यहाँ पे भी मैं अपनी लोकेशन लिखता हूँ तो आपके सामने मेरी उस जगह की लोकेशन आ जाएगी। अब बेसिकली जैसे अमेज़ोन पाकिस्तान में नहीं है, पेपाल पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन फिर भी हम अमेज़ोन से भी कमा रहे हैं, पेपाल से भी कमा रहे हैं। सेम उसी तरीके से इसी मतलब आरडीपी के थ्रू ही ये सारा कुछ हम Facebook के साथ करेंगे। तो ये देख लो यूनाइटेड स्टेट है, वर्जीनिया हमारा मतलब स्टेट है वहाँ पर, और हम मतलब हमारी लोकेशन वहाँ पे शो हो रही है। तो ये वाला पॉइंट आपका स्टार्ट में ज़रूरी नहीं होगा, ये हमें बाद में ही मतलब ज़रूरत पड़ेगी जब हमारा वॉच टाइम और फॉलोअर कंप्लीट हो जाएंगे, तब आपने एलिजिबल कंट्री के अंदर मतलब इसको शिफ्ट करना है। अब इसको लॉगिन कैसे करना है आरडीपी को, फॉर एग्जांपल आपने ले लिया किसी बायर से, तो यहाँ पे ये देखें आपके सिस्टम के अंदर रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन है, यहाँ पे आपको यूज़र नेम और उसकी आईपी डालनी है। सेम इसी तरीके से जैसे मैंने लॉगिन की है, ईजिली दो क्लिक पे आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। एलिजिबल कंट्रीज़ कौन सी होती हैं ये मैंने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा वीडियोस बनाई हुई हैं, चैनल पे देख सकते हैं। उसके बाद Facebook की पेमेंट कैसे लेनी है हमने, कैसे हमारे बैंक में पेमेंट आएगी, तो उसके भी दो तीन मेथड है, मैं आपको वो भी शो करवा देता हूँ जो कि आप पाकिस्तान में रहते हुए भी मतलब यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो मेथड है ना वो है पेपाल, ठीक है। अगर आपके पास किसी भी कंट्री का पेपाल है तो आप इजीली उसको पाकिस्तान में लॉगिन कर सकते हो, लेकिन पाकिस्तान से बना नहीं सकते। अगर आप बाहर की कंट्री से किसी दोस्त से पेपाल बनवा लेते हो तो वो आप इजीली अपने Facebook पेजेस के साथ अटैच कर सकते हो। दूसरा मेथड है वॉइस का, इससे आप पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान से ही क्रिएट कर सकते हो और पाकिस्तान से ही इसको अपने पेजेस के साथ अटैच कर सकते हो। तो इसके ऊपर हमें फ्री में नहीं, थोड़ा सा एक्सपेंस आएगा, वो आपने बर्दाश्त करना होगा। लेकिन मैं आपको यही कहूँगा कि आप ये दोनों यूज़ ना करें, आप यूज़ करें बैंक। अब बैंक आप किसी भी कंट्री का, आपका कोई दोस्त है, कोई रिश्तेदार है, कोई और मतलब फ्रेंड है, वो अगर बाहर गया हुआ है ना तो उसका आप बैंक यूज़ कर लें। उससे बोले कि भाई अपने बैंक का अकाउंट नंबर और थोड़ी सी डिटेल मुझे सेंड कर दे, तो वो आपको सेंड कर देगा। आप इजीली पाकिस्तान में रहते हुए उसके बैंक में पेमेंट मंगवाएंगे, वो आपको फॉरवर्ड करेगा। लेकिन यहाँ पे ट्रस्टेड इशू आ जाता है, तो आप अगर ट्रस्टेड है तो आपने काम कर लेना है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है Facebook का एल्गोरिथम, कि Facebook का एल्गोरिथम किस ट्रिक पे वर्क करता है, किस तरीके से वर्क करता है कि हमारी वो वाली वीडियो वायरल जाए जो कि हमने मोनोटाइज पेज पे चलानी है। हमारे पास कंटेंट भी है, हमने पेज पे अपलोडिंग भी कर लिया, सब कुछ समझ में आ गया, लेकिन अब अर्निंग नहीं हो रही। तो अर्निंग करने के लिए आपको एक चीज़ दिखा दूं कि वो ये तीन ऐसे पॉइंट हैं जिसके ऊपर Facebook का एल्गोरिथम वर्क करता है, जिसकी वजह से आपकी वीडियो वायरल जाएगी। तो ये देख लें, पहला है आपका रिकमेंडेशन, दूसरा है फॉलोअर और तीसरा है शेयरिंग। अगर आप ये तीन पॉइंट को समझ लेते हैं कि कौन सा पॉइंट मेरा सबसे अच्छा जा रहा है तो उसके ऊपर आप ज़्यादा फोकस करें, जो डाउन जा रहा है उसके ऊपर ज़्यादा वर्क करें। तो ये देखिए, ये रिकमेंडेशन ब्लू वाला है, सबसे अच्छा ये वाला है। अगर आप इसको अप कर लेते हैं, इसको ज़्यादा कर लेते हैं, तो आपकी वीडियो वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता। आप हंड्रेड परसेंट Facebook के एल्गोरिथम को टच करेंगे। उसके बाद है Facebook की इंफॉर्मेशन। अगर आपके पास एट पॉइंट पे, जो एट पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा है, अगर आपके पास Facebook की अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि मोनोटाइज पेजेस को कैसे रन करना है, कैसे उससे पॉलिसी इश्यूज़ को बचाना है, कैसे हमने अपने पेज को लॉन्ग लाइफ बनाना है, तो आप तभी इसके ऊपर काम कर सकेंगे। और ये आपके लर्निंग वाली चीज़ है, ठीक है, कि पेज मोनोटाइज होने के बाद हमने इसके ऊपर कैसे काम करना है, सबसे इंपॉर्टेंट है। ऊपर वाली इतनी ज़्यादा अहम नहीं होंगी। आफ्टर मोनोटाइजेशन अर्निंग के लिए आपको सबसे ज़्यादा ये चीज़ समझनी होगी कि Facebook किस तरह आपको मतलब देता है पैसे, कैसे वर्क करता है। तो ये चीज़ भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ जो मैंने आपके लिए लिखी हुई है कि आपको एटलीस्ट तीन महीने का टाइम है, जो पॉइंट नाइन है ना, कम से कम आपको तीन महीने लगेंगे इस चीज़ को सीखते हुए, Facebook को समझते हुए, अगर आप फ्री में मतलब इसको सीखते हैं। लेकिन अगर मैं कहूँ कि आप जल्दी सीखना चाहते हैं तो आप किसी भी मेंटोर का पेड कोर्स ज्वाइन कर लें, जिसके ऊपर आपको बीस हज़ार, पंद्रह बीस हज़ार फीस देनी पड़ेगी। तो आप अगर उसको ज्वाइन कर लेते हैं तो विद इन वन मंथ आप इजीली Facebook को समझ लेंगे। Facebook अगर आप बिगनर भी हैं, आपको कुछ भी समझ नहीं आता, तो तब भी आप तीन मंथ के अंदर अंदर, सॉरी एक मंथ के अंदर अंदर ईजिली Facebook पे काम करना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगा कि आपने फ्री में एक दो वीक काम करना है और लास्ट में दस हज़ार इन्वेस्टमेंट मैंने आपको बोला हुआ है जो कि पीके आ रहा है। अब दस हज़ार मैंने किस लिए बोला है वो भी मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ कि आपने उस दस हज़ार से तीन मंथ के अंदर आर डी पीज़ बाय करनी है जो कि आपको मंथली दो हज़ार की पड़ेगी एक आर डी पी। उसके बाद आपने फेसबुक आईडीज़ को यूज़ करना है जो कि आपके शेयरिंग के लिए यूज़ होगी, जो कि आपको एक हज़ार पर मंथ के हिसाब से पड़ सकती हैं। तो तीन मंथ में मतलब आप दस हज़ार रुपये खर्च कर लेंगे और आपको how now everything का समझ आ जाएगी कि हमने Facebook se paise kaise kamaye हैं। यकीन करें स्टार्ट में मेरे लिए भी ये काफ़ी डिफ़िकल्ट था, लेकिन अभी अर्निंग आपके सामने है, मेरे स्टूडेंटों की अर्निंग आपके सामने है और मेरे सिखाए हुए मेथड से बहुत ज़्यादा लोग भी पैसे कमा रहे हैं। तो ये तभी पॉसिबल होता है जब आप समझेंगे। अब ये सारी चीज़ें अगर आप फ्री में लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इन सब पॉइंट्स की ना वन बाय वन जो कि अच्छी है और वर्किंग मेथड है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाल दी है। अगर आप सीखना चाहें तो वहाँ से आसानी से सीख सकते हैं, किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यहाँ पे आपका थोड़ा सा टाइम खर्च होगा। मैंने हर पॉइंट पे एक अच्छी अच्छी वीडियो बना के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ पे विजिट करें और वहाँ से अर्निंग स्टार्ट करें। होप्स हो कि आप ये कर सकेंगे। मेरी नेक ख्वाहिशात आपके साथ है। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।